मेरे कुछ बच्चों को मेरे आदेश से और मेरे आशीर्वाद से वृंदावन जाना होगा, तो वहीं कुछ बच्चों को माँ भवानी के दर्शन करने पड़ेंगे। याद रखना, वहाँ तुम्हारा एक बहुत बड़ा काम होना रखा है और मैं जहाँ भेजूँगा, चाहे जिस रूप में भेजूँगा, किसी को राम दरबार भी भेजूँगा तो किसी को संकट मोचन हनुमान के पास भी जाना होगा। मैं जहाँ भेजूँगा वहाँ जाना, पूरे मन से जाना, क्योंकि तुम्हारा साईं तो तुम्हें Shirdi बुला ही लेगा। लेकिन अगर तुम्हारे साईं तुम्हें कहीं और भेज रहे हैं तो उस पर यकीन रखो। मेरे कुछ बच्चों की ऐसी ज़िद रहती है कि बाबा तुमने जो वस्त्र धारण किए हैं उसमें से मुझे कुछ आशीर्वाद दे दो। तो तुम जो चाहते हो ना, मेरी शॉल या मेरे शरीर पर रखा गया वस्त्र का एक छोटा सा टुकड़ा भी, तो तुम्हारा ये प्यार देखकर मैं बहुत खुश हुआ। तुम चिंता मत करो, तुम्हें खुद मिलेगा। मेरे ऊपर धारण किया हुआ एक बहुत सुंदर सा कशीदा किया हुआ एक बहुत सुंदर वस्त्र, जिसे तुम संभाल कर रखना। और जब भी तुम्हें मेरी कमी महसूस हो या डर लगे ना, तो बस तुम उसे एक बार अपने पास छू लेना और देखना, तुम्हें बहुत सुकून मिलेगा। तुम्हें उससे मेरे होने की अनुभूति मिलेगी। लेकिन इन सब के लिए तुम्हें मेरे मंदिर आना होगा, मेरे दर्शन लेने होंगे। और अगर नहीं आ पाए तो कोई बात नहीं, मैं खुद तुम्हारे घर आ जाऊंगा। अभी तुम्हारे और तुम्हारे परिवार में बहुत आध्यात्मिक वृद्धि होगी। दूसरों के बुद्धि पर चलने वाले परिवार के सदस्य के लोगों को अब सच्चाई महसूस होने लगेगी, लेकिन तुम उन्हें अपने शब्दों से ठेस मत पहुंचाना। इस वक्त और परिस्थिति को मेरी कृपा से सब होने देना, तुम कुछ मत कहना। अब देखना, जो लोग जानबूझकर तुम्हारे साथ गलत करते थे, तुम्हारे सच्चे होने के बावजूद भी, अब उन्हें सब सच्चाई महसूस होने लगेगा। अब उन्हें पीछे हटना पड़ेगा अपने पाप कर्मों से। तुम निश्चिंत रहो, अब तुम्हारा अच्छा समय शुरू हो गया है। बस ये थोड़ा सा उलझन चल रहा है, अब ये भी समाप्त हो जाएगा। घबराओ मत, तुम्हें बीच मझधार में कभी नहीं छोड़ूंगा। एक बहुत पवित्र नदी से तुम्हारे लिए आशीर्वाद रूप में जल भेजूंगा, उसे स्वीकार करना। बहुत खुश रहो, बहुत खुश रहो। मैं आ रहा हूँ।